जय हिंद साथियों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का अपने YouTube channel U P R T O U Prayagraj में स्वागत है। साथियों, आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आपका जो असाइनमेंट साथियों, असाइनमेंट आप कब तक जमा कर सकते हैं, ठीक है, और इसके लिए आपको क्या करना होगा, कहाँ से आप इसकी पूरी जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। बाकी असाइनमेंट को लेकर अभी कोई भी अपडेट, कोई भी सूचना U P R T U Prayagraj university द्वारा नहीं जारी किया गया है, ठीक है। और आपका एडमिशन का लास्ट डेट क्या है साथियों, इसके अलावा जो आपका रिजल्ट साथियों वह कब तक आ सकता है, तो हम आपको बता दें। सिंपली आपको सबसे पहले देखिए, सबसे पहले काम तो आपको यही करना है कि आपने जिस भी एच डी सेंटर से एडमिशन लिया, क्या किया आपने जिस भी एच डी सेंटर से एडमिशन लिया, जो भी आपका कॉलेज है, जो भी आपका अध्ययन केंद्र साथियों, सबसे पहले बात आप यही कीजिए कि आप अपने अध्ययन केंद्र से संपर्क कीजिए। सबसे पहला काम आप क्या कीजिए, क्यों? क्योंकि जितने भी एच डी सेंटर होते हैं साथियों, सब एच डी सेंटर अपने हिसाब से जो है अपने यहाँ कार्य उनके यहाँ होता है, यानी वो अपने हिसाब से असाइनमेंट जमा करवाते हैं। तो कुछ लोग पहले जमा करवा लेते हैं, कुछ लोग बाद में, तो ऐसा नहीं हो सकता। अब जो नया U P R T Prayagraj जो नया नियम लागू किया गया साथियों, उसके अनुसार साथियों आप जो है अपना असाइनमेंट जो है वह क्या करेंगे, वह अपने एग्जाम से क्या करेंगे, आपका जब एग्जाम होने वाला होगा अपने एग्जाम से पहले जो है अपना असाइनमेंट जरूर जमा करेंगे, ठीक है। अपने एग्जाम से पहले अपना असाइनमेंट जरूर जमा करेंगे। यदि नहीं जमा करते हैं तो आपका एडमिट जो कार्ड साथियों वह जारी नहीं होगा। तो इसलिए आप अपने सबसे पहले आपने एडी सेंटर से बात कीजिए, उनसे कहिए कि हम अपना असाइनमेंट जो है जमा करना चाहते हैं, तो वो आपको बताएंगे कि आप अपना असाइनमेंट कब तक जमा कर सकते हैं और कब तक नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए आप असाइनमेंट को लेकर जो भी आपके मन में डाउट है, जो भी आपके मन में क्वेश्चन है, आप बार बार हमें कमेंट करके पूछ रहे हैं, तो हम आपको बता दें कि आप अपना जो असाइनमेंट है तो साथियों आप जो सबसे पहले अपने एच डी सेंटर से बात कीजिए यदि आपको अपना असाइनमेंट जमा करना है तो, ठीक है। क्योंकि यदि आप अपना असाइनमेंट नहीं जमा करते हैं साथियों तो आप अपना जो आपका एडमिट कार्ड होगा वो जारी नहीं होगा। इस खासतौर पर एक बार U P R T Prayagraj द्वारा नोटिस जारी किया गया है। बाकी साथियों जो आपका एडमिशन का लास्ट डेट है वह साथियों इकतीस मार्च 2024 है। तो यदि आपने अभी तक एडमिशन नहीं लिया है तो आज आप एडमिशन ले लें, क्योंकि आज के बाद आपका जो एडमिशन का लास्ट डेट है वह नहीं बढ़ेगा, ठीक है। यदि आप फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर आप सेकंड ईयर में या फिर थर्ड ईयर में, तो आज आप क्या करें, आप U P R T की ऑफिशियल वेबसाइट से आकर एडमिशन अपना कंप्लीट कर लें, एडमिशन ले लें, क्योंकि इसके बाद जो एडमिशन का अपडेट साथियों वह बढ़ने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। और इसके अलावा हम आपको बता दें जो आपका रिजल्ट साथियों क्या है, जो आपका रिजल्ट साथियों, रिजल्ट को लेकर जो आपके मन में डाउट है तो आपके जो सिंगल सब्जेक्ट हैं, सिंगल सब्जेक्ट के रिजल्ट आपके साथियों जारी कर दिए गए हैं। बाकी आपके जो अभी बीए और एमए के रिजल्ट हैं वह भी साथियों जल्दी आपका रिजल्ट जारी कर दिया गया है। तो यदि आप रिजल्ट का वेट करें अपने एडमिशन के लिए तो आप रिजल्ट का बिल्कुल भी वेट ना करें। अपना फर्स्ट ईयर में या फिर सेकंड ईयर में या फिर थर्ड ईयर में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप एडमिशन ले लें।
और रिजल्ट का आप वेट ना करें, क्योंकि रिजल्ट से वहाँ कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है। तो अपना एडमिशन ले लें और रिजल्ट का वेट बिल्कुल भी ना करें, ठीक है। तो हमें उम्मीद है कि आपको हमारी यह छोटी सी जो इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आ गई होगी। और यदि आपको हमारी यह छोटी जानकारी आपको अच्छी लगी तो आप हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर कीजिए। और इसके अलावा यदि आपको कोई डाउट और भी रह गया है, कुछ और भी आप पूछना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिलहाल साथियों इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।